हेलो दोस्तों, welcome back my YouTube channel mobile Wala zone. दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि हमारे पास जो आइकन थ्री वाला स्मार्ट वॉच है वो चालू ही नहीं हो रहा है। जैसे हम अपने स्मार्ट वॉच को स्टार्ट करते हैं दोस्तों तो हम लोग के सामने एक QR code आ जाता है और QR code आने के बाद से हमारा जो स्मार्ट वॉच है वो आगे बढ़ता ही नहीं। तो दोस्तों अगर आप लोगों के पास भी नॉयस का स्मार्ट वॉच है और QR code आ जाता है, चाहे वो आइकन टू आइकन थ्री हो या फिर आइकन बज हो, कोई सा भी मॉडल हो दोस्तों, आप लोग किस तरीके से जो है इस स्मार्ट वॉच को आप लोग सेटअप करना सीख सकते हो, वही मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो चलो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा हम यहाँ पे आपका जो है समय नहीं लेते। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले दोस्तों आप मैं इस वीडियो के नीचे कमेंट करके जरूर बता देना कि आपके पास जो नॉयस का Noise Icon three smart watch है वो आपने कितना में खरीदा है, ठीक है, कमेंट करके जरूर बता देना। फिलहाल दोस्तों मैंने इसको जो है ग्यारह सौ में खरीदा, आपने कितना में खरीदा आप कमेंट करके करके हमें आप जरूर बता देना। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा हम यहाँ पे आपका जो है समय नहीं लेते। दोस्तों जैसे आप अपने नॉयस के स्मार्ट वॉच को स्टार्ट करते हो और कुछ इस तरीके से QR code आ जाता है, तो इसको दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को सेटअप करना पड़ेगा, मोबाइल से कनेक्ट करना पड़ेगा, तब जाकर अभी इस स्मार्ट वॉच को पूरा का पूरा यूज़ कर पाओगे, नहीं तो आप लोग नहीं यूज़ कर पाओगे। तो वो कैसे करते हैं चलो मैं आपको बता देता हूँ। तो उसके लिए दोस्तों आप लोग आपके मोबाइल फ़ोन को लेना है। मोबाइल फ़ोन को लेने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पे गूगल प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद यहाँ पे सर्च पे टैप करना है और यहाँ पे आप लोगों को लिखना है नॉयस फिट। नॉयस फिट जैसे आप लिख के सर्च करोगे दोस्तों तो कोई ये वाला एप्लीकेशन आ जाएगा। तो इस एप्लीकेशन को आप लोगों को सबसे पहले जो है डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना। इंस्टॉल करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को इसको जो है इस वॉच से जो है इसको कनेक्ट करना, तब जाके आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व होगा। तो चलो मैं आपको करके दिखा देता हूँ लाइव प्रूफ के साथ। अभी हमारे यहाँ पे एप्लीकेशन डाउनलोड करके हमने यहाँ पे इंस्टॉल कर लिया और यहाँ से मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करता हूँ। जैसा भी इस एप्लीकेशन को फर्स्ट टाइम ओपन करोगे तो इस टाइप इस टाइप से इंटरफेस दिखेगा। तो यहाँ पे चेक बॉक्स करना है, यहाँ पे एग्री एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना और यहाँ पे आप लोग गूगल पे टैप करके दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे जो जो भी आपका फ़ोन में जीमेल आईडी होगा वो सारा जीमेल आईडी यहाँ पे दिख जाएगा। तो कोई सा भी एक जीमेल आईडी से आप लोग यहाँ पे इसको जो है प्रोफाइल को क्रिएट कर लीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग को आपका जो मोबाइल नंबर है वो मोबाइल नंबर आप लोगों को यहाँ पे डाल देना पड़ेगा। मोबाइल नंबर डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को सिंपल से नेक्स्ट पे ये सॉरी कंटिन्यू पे क्लिक करना और यहाँ पे आप लोगों को एस पे क्लिक कर देना। उसके बाद दोस्तों आपने जो मोबाइल नंबर डाला उस पर एक ओटीपी जाएगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ओटीपी हमारा आ चुका है। तो सिंपल से हम यहाँ पे ओटीपी को डाल देंगे। ओटीपी को डालने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग कंटिन्यू पे क्लिक कर देना। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे अभी कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखेगा और यहाँ पे जो भी परमिशन आएगा सभी परमिशन आप लोग अलाउ करना है, जो भी यहाँ पे परमिशन आएगा अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा यहाँ पे चेक करना पड़ेगा कि आपका क्या क्या चीज़ चालू नहीं है, कि आपका जो मोबाइल का डाटा वो चालू होना चाहिए, ब्लूटूथ आपका चालू होना चाहिए और आपके मोबाइल फ़ोन का जो लोकेशन वो चालू होना चाहिए। ये तीन चीज़ें चालू होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को सिंपल से जो है यहाँ पे देख सकते हो क्यूआर स्कैन का बटन दिखेगा, तो इस पर क्लिक करके दोस्तों आप लोग आप अपने स्मार्ट वॉच का जो क्यूआर है इसको आप लोग स्कैन करके कनेक्ट कर सकते हो। लेकिन दोस्तों बहुतों का जो है कनेक्ट नहीं होता है, तो उसके लिए क्या करना है, उसके लिए दोस्तों आप लोग यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग नीचे ही दोस्तों आप लोग का जो भी मॉडल होगा वो दिख जाएगा। जैसे कि दोस्तों हमारा यहाँ पे मॉडल शो हो चुका है, तो सिंपल से दोस्तों हम लोग यहाँ पे अपने मॉडल पे क्लिक कर देंगे। मॉडल पे क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे हमारे वॉच में भी परमिशन आ जाएगा। उसके बाद से यहाँ पे हमारा वॉच में जो है पेयर का ऑप्शन आ जाएगा, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो देख सकते हो सक्सेसफुली दोस्तों हमारा जो वॉच है वो पेयर हो चुका है। और यहाँ पे देख सकते हो हमारा जो वॉच है दोस्तों वो यहाँ से स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पे कुछ इंस्ट्रक्शन बताया जा रहा है कि किस तरीके से हम इस वॉच को यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हो। देख सकते हो दोस्तों अभी फाइनली दोस्तों हमारा यहाँ पे वॉच जो है सक्सेसफुली दोस्तों यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पे जो अलाउ पे क्लिक करके यहाँ पे जो आपका एप्लीकेशन है इसको आप लोगों को सेटअप कर लेना और यहाँ पे आप लोग गेट स्टार्ट पे क्लिक करना है और यहाँ से आप लोगों को थोड़ा सा जो है वेट करना है। तब तक अभी दोस्तों यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं हमारा स्मार्ट वॉच सेटअप हो रहा है और यहाँ पे आप लोग सिंपल से प्रोसेस पे क्लिक कर देना। प्रोसेस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों फिर से यहाँ पे आप लोग बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पे इनेबल ऑटो रिस्टार्ट जो है इस पे भी आप लोग क्लिक करना है और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को यहाँ पे जो परमिशन है वो दे देना है। सिंपल से आप लोग नॉइस फिट एप्लीकेशन यहाँ पे ढूंढना और इसको आप लोगों को चालू कर देना। जैसे आप इसको चालू कर दोगे दोस्तों तो ऊपर में हमारा यहाँ पे नॉइस फिट आ जाएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोग को माई डिवाइस पे क्लिक करना है और यहाँ पे नोटिफिकेशन पे क्लिक करके यहाँ पे देख सकते हो ऐप नोटिफिकेशन जो भी है दोस्तों ये सारे नोटिफिकेशन का आप लोगों को सबसे पहले अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से आप लोगों को नॉइस फिट एप्लीकेशन को ढूंढना है और यहाँ से ये जो परमिशन है इसको आप लोगों को चालू कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा वेट करना, वेट करने के बाद यहाँ पे ये जो चेक बॉक्स है दोस्तों इसको टिक कर लेना और यहाँ पे बैक आना और ये देख सकते हैं इनेबल हो चुका है। अभी फिर से आप लोग इसी पे क्लिक करना और यहाँ से इस तरीके से इनेबल कर देना। अभी देख सकते हो सारा नोटिफिकेशन हमारा चालू हो चुका है। उसके बाद ये एसएमएस वाला भी आप लोगों को चालू यहाँ पे कर लेना है, ठीक है। तो दोस्तों अभी जो है फाइनली दोस्तों सक्सेसफुली हमारे यहाँ पे फुल सेटअप हमारा कंप्लीट हो चुका है। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हो स्मार्ट वॉच हमारा फुल सेटअप कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों इसी तरीके से यूज़ करके आप अपने स्मार्ट वॉच को फ़ोन के साथ कनेक्ट करके यूज़ कर सकते हो। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर मेरा वीडियो आप लोगों को पसंद आया तो प्लीज़ आप इस वीडियो पे एक लाइक जरूर कर दीजिए। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो कर लीजिए, क्योंकि मैं इस चैनल पे ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो आप लोगों के लेके आते रहता हूँ, जो कि आप लोग देख के बहुत कुछ सीख सकते हो। दोस्तों अगर आप लोगों को कुछ पूछना है, फिर कोई प्रॉब्लम है इस स्मार्ट वॉच से रिलेटेड, तो आप मैं इस वीडियो के नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं, आप लोगों को रिप्लाई तुरंत ही मिल जाएगा। तो दोस्तों thanks for watching mobile Wala Zone.